नमस्ते प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सब आशा करती हूँ आप सब स्वस्त और खुश होंगे साथ में अपने अपना ध्यान भी रख रहे होंगे बच्चों हमारे पठन अभियान को आगे बढ़ाते हूँ आज हम mathematics की वॉक्षीट नमबर 44 पर discussion करने वाले हैं जो की दिना 11-3-2022 की वॉक्षीट है वीक हमारा 8 चल रहा है और थीम है कैलेंडर वॉक्षीट की तरफ आगे बढ़ते हैं सब थीम है स्कूल चले हम ठीक हैं अमित की कक्षा में कुल 40 बच्चे हैं कोरोना की करन सबी स्कूल लगबग 2 साल तक बंथे जब हाल ही में स्कूल खुले तो सभी अध्यापक बच्चों की उपस्तित ही का रिकॉर्ड अपने अपने तरीके से रखने लगे अमित की कक्षा अध्यापिका ने प्रतेक सब्ता में बच्चों की उपस्तिती को नीचे दिये गए चार्ट में कुछ इस प्रकार से दर्शाया है ताकि उन्हें इस जानकारी को पढ़ने में आसानी हो तथा महीने में बच्चों की उपस्तिती का हिसाब रखा जा सके तो बच्चों आप सब जानते हैं कि कोरोना के विज़े से दो साल तक स्कूल बन थे जैसे स्कूल कुले बच्चे स्कूल में आने लग गए और जो स्कूल टीचर है वो अपने अपने तरीके से बच्चों का रिकॉर्ड रखने लग गए तो आप भी इस चार्ड को देकर दिये गए परशनों के उत्तर देने का प्रियास कीजिए अब जो एक उपस्तिती का चार्ड दिखाया गया है एक स्माइल का मतलब है चार बच्चे ठीक है तो हमें बताना है कि सबता हमें कुल कौन-कौन से दिन पर कितने-कितने बच्चा है थे तो देखे सोमबार को कितने स्माइलीज है चार स्माइलीज है यानि कि 4 x 4 16 बच्चे हो गए मंगलवार को कितने स्माइलीज है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 4, 7 ज़र 28 बुदवार को कितने बचे है 1, 2, 3, 4, 5 5 यानिके 20 और भ्रस्पतिवार को 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 ज़र 4, 6 ज़र 24 शुक्रवार को है 1, 2, 3, 3 तो 4, 3 ज़र 12 और शनिवार को है 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है तो 4, 5 ज़र 20 यह हमारे कुल बच्चे आगे किस दिन सबसे ज़ादा बच्चे स्कूल आए और कितने तो हमें पता है कि मंगलवार को सबसे ज़ादा बच्चे स्कूल आए है 28 ठीक है तो आप यहान लिखेंगे मंगलवार और कितने आए है 12 अब है सौमवार और मंगलवार में किस दिन अधिक बच्चे आए तो सौमवार और मंगलवार सौमवार में कितने बच्चे है 16 और मंगलवार में 28 तो आप बताएंगे कि मंगलवार में मंगलवार में आए है और कितने आए है 28 शुक्रवार शनिवार को स्कूल आने वाले बच्चों की संख्या में कितना अंतर है तो शुक्रवार को कितने बच्चे आये हैं 12 और शनिवार को हैं 20 तो कितना अंतर है 20-12 तो कितना बच्चा 8 कितना अंतर है 8 का अमित की कक्षा में कुल बच्चे, कुल कितने बच्चे हैं, तो अमित की कक्षा में कुल कितने बच्चे हैं, सबसे पहले हमें हैं बता दिया गए था, कि अमित की कक्षा में कुल 40 स्टूडेंट्स हैं, तो कितने बच्चे हैं आप यहां पे लिख देंगे, 40, किस किस दिन स् जनिवार और बुधवार, आप यहां पर लिख देंगे, ठीक है बच्चो, अब है, अब इवाव को के लिए सुझाव है, बच्चो से बातचीत कीजिए कि इतने दुनों के बाद स्कूल जाने पर उन्हें कैसा लगा, उन्हें अपने अनुभाव साजा करने के लिए प्रोथ स्कूल आना चाहा रहे थे, तो बच्चे अपना experience, टीचर्स को बताईए, अपने पैरेंट्स को बताईए, ठीक है, यह थी आपकी आज की वाकशीट बच्चो, जिसमें हमने बच्चो की संख्या को जाना, ठीक है, उसकी मल्टिप्लिकेशन के थूरूस की हमने कुल आए, पर दो हमने बच्चो के खो chilli, ओीक है आपकी है, यह झापकी है, गी या कही है, भीक एपकी है, भीक है, यह ईना सच्चो की आपकी है, बच्ताईए, जिएका चल्षणा घड़ी की करते है आपका है, और एक यह यह जह करते हैं अभाए, यह तो है आज कूपकी